ये चिकु में बारा मैने फ़ला था है अब देख सकते हैं बारा मैने में इसमें हार टाइम प्रूट मिलेगा अब देखिए बड़ा चिकु भी है और इस बारे में ज़्यादा जानकरी के लिए पूरा वीडियो को एंड तक देखिए वेल्कम टू थाई प्लांट नासरी यूटिब चैनल थाई प्लांट नासरी का यूटिब में वीडियो देखने के लिए आप सबको बहुत बहुत धनेवाद मेरे प्यारे किसान भाईयो अभी आपको जो दिखा रहा हूँ यह हमारा काला पत्ती चिकु का मदर प्लांट है औ आप देख सकते हैं इसमें हर प्लांट में चिकु लगा हुआ है और आप देख सकते हैं इसमें बारा मैना फाल आता है और यह देखिए फल का साइज देखिए और इस फल का साइज देखिए और इसका पास से नया कली आया हुआ है दूसरा ब्रांच पे भी देखिए कितना सारा कली है इधर फ्रूट है इससे भी बड़ा फ्रूट नीचे की तरफ है और आप देख सकते हैं इधर पर भी बड़ा फ्रूट है इसमें 12 मेन फल आता है तो आपका जो चिकू का खेती करके जो फैदा आपका है वह जब आपका उमर ज्यादा हो जाएगा तब इसमें काम क्योंकि यह प्लांट लगाने के बाद एक साल तक इसका थोड़ा ध्यान रखना होता है फिर उसके बाद बीच बीच में एक एक बर खाद और पानी देंगे तो हो जाएगा इसमें टीटमेंट का खर्चा बहुत ही कम है खली लगाने का टाइम आपको मैनत है और दूसरा ट को आ गया है और अभी जो टाइमिंग है अभी तो डिसेंबर चल रहा है तो जानवारी में और भी फ्रूट आएगा अब देख सकते हैं यह देखिए और इसका जो बड़ा बड़ा जो मैचुरेट फ्रूट है वह हम तोड़ लिया है इसके लिए बड़ा फ्रूट आपको नहीं दिखा पा रहा हूँ और इसमें छोटा से यानि जब आपका पेड दो तीन मैना उमार रहेगा तब से ही इसमें फूल फल आना चालू हो जाएगा और हमारा पूरा बड़ा को आपको दिखा रहा हूँ सबी पेड को आपको दिखाऊंगा सबी पेड में फूर्ट है किसी में कम है तो किसी में ज़्यादा है और बिलकुल नहीं है ऐसा वाला पेड एक भी हमारा बाग में नहीं है सब पेर में फल आया है मगर कम ज़्यादा कम ज़्यादा करके आया हुआ है और हाइट भी ज़्यादा बड़ा नहीं हुआ है आप देख सकते है बहुत ही छोटा हाइट है और सभी पेर का साइज एक ही जैसा है आप देख सकते है और सभी पेर में प्रूट है, कली है, तो यह जो फराइटी है, इसमें आप एक बार लगवाएंगे तो 60-70 सल अच्छे से यह होगा, यानि आप जब बुड़ा हो जाएंगे, तब भी आपको इंकम मिलेगा, और देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा फराइटी है, चिक्कु कलापती, तो आप यह देखिए, अगर आप चिक्कु का दो तीन एकड़ का बाग लगवाएंगे ना, तो आपको जब आपका उमर जादा होगा, पचास साल के उपर जब आपको काम करने का समता नहीं रहेगा, उस टाइम आपको बाग से पैसा आते रहेगा, यानि आपको जो लाइफ इंसूरेंस बगरा करना पड़ता है, जिन्दकी में चलने के लिए, तो वो भी करने का जुरूरत नहीं पड़ेगा, अगर लाइफ इंसूरेंस कमपानी कभी-कभी धोका दे देता है, मगर यह जो पेड़ है, पेड़ कभी धोका नहीं देगा आपको, इससे फल आते ही रहेगा, हर साल फल आएगा, और आप खेती करके भी बहुत ही आच्छा कमा इंकम ले सकते खेती से, तो दोस्तों, अगर यह वीडियो अच्छा लगा, तो एक लाइक कर दीजिए, और दूसरा किसान भाईयों को भी फेस्बूक वाटसाप की तरो में शेयर कर दीजिए, बाकी ओ भी यह वेराइटी देख सके, और थोड़ा बहुत लगा सके, और अगर हमारा चैनल का वीडियो आप नया देख रहे हैं, तो चैनल को लाइक कर दीजिए, एक सस्क्राइब कर दीजिए, और बेल आइकन भी दबा दीजिए, बाकी हम जो नया नया वेराइटी लाते हैं, वो आप उसका लिंक मिल जाएगा, उससे आप देख सकते हैं, औ ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, जै जवान, जै किसान